भारत नेपाल सीमा से सटे इलाके नशे की तसकरी को लेकर काफी सक्रिये हैं तसकर नशे की खेप बॉर्डर पार करने और लाने के लिए रोज नए तरीके इजाद कर रहे हैं यहां बॉर्डर से सटे नान पारा और बॉर्डर चेकेंग के दोरान लगभग सवा करोड की स्मैक बरामक की गई है आज बात ये हैं कि नशे की इतनी बड़ी खेप एक 14 वर्षिये नाबाले गोर दो महिलाओं से बरामक की गई पुलिस ने बरामत स्मैक को कबजे मे लेकर मह महिलाओं को तो जेल भीज दिया है और नाबाले का मेडिकल परिक्षन करवाने के लिए भीज दिया है बॉर्डर पर पुलिस कस्टम और SSB की मुस्तैदी होने के बावजूद नशे का करोबार आसानी से फल फूल रहा है तसकर रोज करोडों की स्मैक इस पार से उस पार ल काहिनी की चेकिंग के दोरान 14 वर्षिय नाबालिग लड़के से 70 ग्राम स्मैक बरामद की गई अंतराश्ट्रिय बाजार में बरामद स्मैक की कीमत लगभग 70 लाक रुपे बताई जा रही है वहां दूसरी तरफ बॉर्डर से सटेकोत वाली नान पारा इलाके से दो महिला तसकरों से 150 ग्राम स्मैक की बरामदगी की गई है जानकारी के मताबिक दोनों महिला तसकर स्मैक को नेपाल ले जाने की फिराक में थी कि तभी पुलिस की चेकिंग में दोनों पकड़ी गई गिरफतार महिलाओं के पास से बरामद हुई स्मैक की कीमत लगभग 1.5 करोड ब अपने गोरक दंदे को संचालित कर रहे हैं लेकिन इन पर किसी भी तरह की लगाम लगाने में बॉर्डर पुलिस नाकाम साबित हो रही है यह बच्चे की उम्रा 14 साल बताई आ रही है और इसमें हम गहराई से तकीकात कर रहे हैं किसके पीशे कौन लोग शामील है और उसका पता लगा कि उसको भी करवाई करें अब महिलाएं तो जो इसमें शामील है वो इस्तिमाल तो नहीं हो अपनी आर्थिक स्थिक के लिए इस तरह के धंडे में वो पहले से ही शामील है यह बात जरूर है कि कुछ बच्चों को इसमें शामील किया गया है और उसकी हम कराई से चानबीन करवा रहा है कि इसकी पीशे कौन लोग शामील है और जैसे उनका पता लगा हम उनके खिलागतारवाई करेंगे